नमस्कार आप देख रहे हैं पलपल चोटे शहरों में भी हब होली के तुहारों पर करोना का असर होली बजार पर साफ तोर पर नजर आ रहा है दुकानदारों का कहना है कि इस बार मार्केट में चाइना का कोई भी प्रोड़क्ट नहीं आया अगर किसी के पास चाइना का प्रोड़क्ट बेचनी के लिए मवजूद भी है तो लोग चाइना का प्रोड़क्ट ख्रीडने से डर रहे हैं दुकानदारों का कहना है कि करोना के डर से इस बार कई होली मिलन सावारों भी रद हो चुकी है जिसका असर होली के बजार पर पड़ रहा है दुकानदारों के मताबिक अभी तक होली के समान की ख्रीदारी ना के बराबर है बजार के हलत भी बहुत खराब है होली की पिछकारी, रंग वे अन्य समान जो दुकानदार एक माहा पहले ही ख्रीदारी हो पाई दुकानदारों का कहना है कि मेड इन इंडिया मॉल उन्हें मिल राया लेकिन इसमें विरियายटी काफी कम है चाइना का मॉल इस बार आ ही नहीं रहा वहीं लोग चाइना का मॉल लेने से भी कतरा रहे है surprised दुकानदारों को आस है किольш आसे कि फुली की एक कि सर्ट करोना वाईरस का बहुत असर है बज़ार में यह चैनियस पर डिक्ट आया है और चैनिस हर कोई डर रहा अगर कोईमार्किट में मार्केट में प्रचाइजिंग पावर बहुत कम है बहुत कम मतल़ बिलकुल ना कि वराबर माला आया है बिजार के हलत बिलकुल खराब होई वे इस टान तो अगे देखो मोके पर क्या बनता है लेकिन फिलाल मोके पर कुछ नहीं चल रहा है पहले एक मिने पहले पर्चेजिंग हो जाती है हमारी लेकिन अबके आर बिलकूल टाइम टू टाइम पर्चेजिंग हुई है कारण किया इसका? कारण बस माल आनी रहा, इंडियन माल कोई जाद अच्छा माल आता नहीं है अच्छे इंदा सेंस मतलब ज्यादा मोडल नहीं आते हैं चाइना के मोडल ज्यादा आते हैं इसलिए बजार तो करोना वायरस ऐसे सबसे बड़ा इसका है बिल्कुल यही एफेक्ट है सबसे क्या नाम आपका सुनील गोईल साथ नो दस तरीकों बच्चे आएंगे होली का समान लेकर जाएंगे और जो भी आभी रंग आये हैं इंडिया के रंग आये हैं पचकारी हैं मुर्गा शाप गनेश के और अच्छा रिस्पोंस मिल रहा है श्टाले लग चुकी है बजार में तो आपके दोर इंडिया का समान सभी दुकान दर इंडिया का में वहाएं तो